Good morning, नमस्कार। मैं अनुराग दीक्षित आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। जी हां, मैं आपके सामने एक बार फिर से हूं और जो मैं कहने जा रहा हूं उस पर आपको थोड़ा सा विश्वास करना होगा, क्योंकि आपको विश्वास नहीं होगा। मैं आपसे कहना चाह रहा हूं कि इस दुनिया में 8 महाद्वीप हैं। जी हां, बिल्कुल सही सुना आपने कि इस दुनिया में 8 महाद्वीप हैं। अभी तक आपने 7 महाद्वीपों के विषय में सुना था, लेकिन अब ये महाद्वीपों की संख्या बढ़कर 8 हो जाएगी और बहुत जल्दी इसका पता आपको चलेगा। वर्ष 2017 में साइंटिस्ट और कुछ जियोलॉजिस्ट ने एक महाद्वीप की खोज की थी, लेकिन उस महाद्वीप की मैपिंग इसलिए नहीं हो पाई थी क्योंकि तब यह पता चल रहा था कि वो बिलो the ocean level यानी समुद्री सतह के नीचे पाया जा रहा। लेकिन अभी कुछ समय पहले ही इस जो नया महाद्वीप खोजा गया है, जो नया कॉन्टिनेंट खोजा गया है, उसकी मैपिंग भी की गई है। और उसकी मैपिंग करने के बाद मोर टाइम नाम के एक जियोलॉजिस्ट है, उन्होंने इस बात को कंफर्म किया है, निक मोर टाइम, कि ये नया महाद्वीप का कुछ भाग अब जमीन से ऊपर दिखाई देने वाला है। तो चलिए जानकारी लेते हैं कि कहां पर यह महाद्वीप खोजा गया है, इसका नाम क्या है, ये कितने एरिया में फैला है, ये किसको कवर करता है, इसका एल्टीट्यूड कितना है और सारी विषय की जानकारी कि ये कब बना था, कैसे बना है। ठीक है, बहुत ज्यादा नहीं, सिर्फ और सिर्फ आपके 5 से 7 मिनट यहां लेंगे, सिर्फ 5 से 7 मिनट। और आपको यह बताना चाह रहे हैं कि ये क्वेश्चन, ये जो प्रश्न है, जो आज खोज हुई है, जो डिस्कवरी हुई है, ये आगे चलकर आपके करंट अफेयर्स का हिस्सा बनेगा। और ये करंट अफेयर्स का हिस्सा बनेगा तो क्यों ना आज यहीं पर 5 मिनट खत्म करके आगे के लिए इसको हम लोग और पक्का कर लें। करंट अफेयर्स का ये हिस्सा बनेगा ही बनेगा। चलिए जानकारी लेते हैं कि कौन सा महाद्वीप खोजा गया। आप यहां पर कुछ एक सीन देख पा रहे होंगे, ठीक है, एक डायग्राम देख पा रहे होंगे। तो ये मैं आपको बता दूं कि ये हिस्सा जो आपको दिखाई दे रहा है, ये वाला हिस्सा, ये हिस्सा और ये कुछ ऐसा हिस्सा जो ये दिख रहा है आपको, ये है न्यूजीलैंड। क्या है ये? ये न्यूजीलैंड है, जिसको सभी लोग जानते होंगे, न्यूजीलैंड। ठीक है, ये न्यूजीलैंड का हिस्सा है। लेकिन कुछ दिन पहले ही इसके आसपास के यहां वाले एरिया में, इस एरिया में एक भूपर्पटी, एक क्रस्ट जमीन के ऊपर कुछ हिस्सा उसका दिखाई दिया गया है और यही होगा हमारा यानी पूरे विश्व का 8वां महाद्वीप। तो चलिए इसके विषय में कुछ जानकारी लेते हैं थोड़ी सी और इसको समझते हैं, फिर इसकी ये जानकारी लेते हैं। देखिए, ये जो ग्रीन वाला हिस्सा दिख रहा है आपको, ये है भाग न्यूजीलैंड का, ये भाग है न्यूजीलैंड का। और उसमें तो जो और हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है, ये कुछ यहां से हिस्सा तस्मेनियन सी, कुछ ये वाला हिस्सा, ठीक है। और आपको यहां पर दिख रहा होगा ऑस्ट्रेलिया, क्या दिख रहा होगा? ऑस्ट्रेलिया, ये है ऑस्ट्रेलिया वाला हिस्सा। यहां पर आपको दिख रहा होगा तस्मन सी। तो आपको यही बताना चाह रहे हैं कि ये जो हिस्सा है, यही जो नया हिस्सा ऊपर उभर कर आया है, यही नया हिस्सा है हमारा 8वां महाद्वीप। तो चलिए कुछ जानकारी लेते हैं 8वें महाद्वीप के विषय में, जिसकी मैपिंग चल रही है और बहुत जल्दी इसकी मैपिंग खत्म हो जाएगी। तो सबसे पहली बात अगर करते हैं तो दुनिया में 8 महाद्वीप हो चुके हैं। ये है विश्व का 8वां महाद्वीप और इसको नाम दिया गया है जीलैंडिया। क्या नाम दिया गया है? जीलैंडिया, जीलैंडिया नाम दिया गया है, जीलैंडिया नाम दिया गया है। और आपको थोड़ा सा कुछ बता दें कि क्योंकि 2017 तक ये समुद्र में इसका जो लेवल था, समुद्र का लेवल इससे ऊपर जा रहा था, तो भविष्य में इसको लॉस्ट कॉन्टिनेंट के नाम से भी जाना जा सकता है, खोया हुआ महाद्वीप के नाम से भी जाना जा सकता है, लॉस्ट कॉन्टिनेंट के नाम से भी इसको जाना जा सकता है। तीसरी बड़ी बात अगर जाने इसके विषय में तो ये है कि ये जो महाद्वीप खोजा गया है, यहां पर ये जो आप नीला वाला हिस्सा देख रहे हो, ये वाला, या यहां से आप ये समझो कि ये जो हिस्सा दिखाई दे रहा है ये है पैसिफिक ओशन, यानी कि ये पैसिफिक ओशन के पास में, यानी प्रशांत महासागर में पाया गया जो है एक महाद्वीप है पैसिफिक ओशन में। तो ये बात भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी कि पैसिफिक ओशन यानी कि प्रशांत महासागर में पाया गया। और अगर कुछ बात करते हैं इसकी, तो अगर मैं बात कर लेता हूं ये जो नया महाद्वीप खोजा गया है जीलैंडिया, इसके एल्टीट्यूड के बारे में, यानी इसकी ऊंचाई के बारे में, यानी समुद्र तल से इसके एल्टीट्यूड यानी ऊंचाई के बारे में, तो इसकी समुद्र तल से जो इसका एल्टीट्यूड बनता है वो है तकरीबन 12,217 फीट। ऐसा जियोलॉजिस्ट और साइंटिस्ट का कहना है कि ये इसका एल्टीट्यूड 12,217 फीट के आसपास है, जिसकी ये ऊंचाई की बात हो रही है, एल्टीट्यूड की बात हो रही है। मेरे चेहरे की मुस्कान आपको बता रही होगी कि मैं इससे बहुत खुश हूं, क्योंकि कुछ ऐसी चीज जब आप सभी के सामने आती है तो वो एक क्यूरोसिटी लाती है उसके विषय में पढ़ने की, उसके विषय में जानने की, ठीक है। तो अभी जो इसके विषय में मेन इंपॉर्टेंट बातें हैं वो मैं आपको बता रहा हूं, इसीलिए चेहरे पर यह खुशी दिखाई दे रही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहे हैं, ऐसा कहा गया है कि जो इसकी क्रस्ट है यानी कि भूपर्पटी है, इस वाले हिस्से की जो भूपर्पटी है, ऐसा कहा जा रहा है, ध्यान से समझिएगा कि इसकी जो क्रस्ट है वो बनी है किससे? बेसाल्टिक रॉक से। बेसाल्टिक रॉक से इसकी क्रस्ट का निर्माण हुआ है। इस महाद्वीप की जो भूपर्पटी है वो बेसाल्टिक रॉक से बनी हुई है और इसके साथ साथ इस बेसाल्टिक रॉक के अलावा इसमें कुछ सारी जो है लाइम रॉक्स सैंड रॉक्स और ग्रेनाइट भी पाया गया है, ग्रेनाइट रॉक्स भी पाई गई हैं, ग्रेनाइट रॉक्स भी पाई गई हैं। और ऐसा कहा जा रहा है, आपने गोंडवाना लैंड का नाम सुना होगा, ज्योग्राफी में जब आप पढ़ते हो तो गोंडवाना लैंड का नाम सुनते हो, तो ऐसा बताया जा रहा है कि इसकी जो उत्पत्ति थी जब ये शुरू हुआ था तो आज से लगभग 85 मिलियन ईयर्स अगो, 85 मिलियन साल पहले गोंडवाना की जो चट्टाने थी, गोंडवाना जो लैंड थी, गोंडवाना लैंड में ब्रेकिंग हुई थी, ब्रेकिंग मतलब दरार आई थी, और उस दरार के कारण ये ऑस्ट्रेलिया से, ये वाला हिस्सा जो है यहां से यहां तक का ये ऑस्ट्रेलिया का है, तो ये ऑस्ट्रेलिया से अलग होकर समुद्र में समाहित हुआ था। आज से लगभग 85 मिलियन ईयर्स अगो की पहले की बात है ये, ऐसा जियोलॉजिस्ट का कहना है। एक जियोलॉजिस्ट है, काफी फेमस है, उनका नाम है निक मोल्टाइम। निक मोल्टाइम, उन्होंने इस बात को साइंस न्यूज को बताया है। तो निक मोल्टाइम के अनुसार 85 मिलियन ईयर्स अगो पहले क्या हुआ था, गोंडवाना लैंड जो थी, गोंडवाना की चट्टानें जो थी, उसमें क्या हुआ था, एक क्रस्ट, एक दरार आई थी, दरार के कारण ये ऑस्ट्रेलिया से अलग हुआ था और समुद्र में समाहित था। लेकिन अब धीरे धीरे क्या हो रहा है, ये ऊपर आ रहा है, ठीक है। और अब अगर हम लोग बात करते हैं इसके एरिया की, ये जो नया जीलैंडिया नामक कॉन्टिनेंट खोजा गया है, अगर इसके हम लोग एरिया की बात करते हैं तो भाई इसका एरिया जो बताया जा रहा है, ऐसा कहा जा रहा है कि इसका जो एरिया है वो है 4.19 million square metre, 4.19 million square metre इसका एरिया है। कहने का मतलब ये है कि अगर आप इंडिया और यूरोप को मिला दें तो भी इसका एरिया यानी जीलैंडिया का एरिया जो है वो इससे ज्यादा होगा, बशर्ते अभी तक इसका कुछ भाग ही, इसकी कुछ क्रस्ट ही समुद्र की सतह से ऊपर आई है, बाकी सारी की सारी सतह अभी नीचे ही है। तो ये बड़ी खुशी की बात है मुझे, मेरे लिए तो बड़ी खुशी की बात है कि मुझे पढ़ने के लिए एक नई चीज मिली है। अच्छा, एक और चीज बात आती है दिमाग में कि सर इसका नाम जो है वो जीलैंडिया रखा किसने? तो ये बात बहुत जरूरी है, ये आपको जानना बहुत जरूरी है कि जीलैंडिया नाम इसका रखा है किसने है। तो मैं आपको बता देता हूं, एक ब्रूस लिंडेक नाम के <clears throat> professor है, ब्रूस लिंडेक नाम के प्रोफेसर है, ये यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया में जियोलॉजिस्ट है, university of California, university of California कैलिफोर्निया में ये प्रोफेसर है और इन्हीं ने ही प्रोफेसर है, इनका नाम है ब्रूस लैंडिक। ये आप ध्यान रखिएगा क्योंकि ये पूछा जा सकता है कि जो नया कॉन्टिनेंट यानी कि जीलैंडिया खोजा गया है उसका नाम किसने क्वाइन किया, तो आप लोग सभी लोग सही आंसर देंगे कि Bruce Landick University of California में प्रोफेसर है, जियोलॉजिस्ट है। इन्होंने ही इस कॉन्टिनेंट का नाम क्वाइन किया है, मतलब ये नाम रखा गया, क्वाइन the name. ठीक है, ये कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट थे जो कि नए कॉन्टिनेंट के विषय में थे। मैंने आपको बताया है कि ये जो नया कॉन्टिनेंट खोजा गया है इसके विषय में मैं आपको फिर से एक बार दोहरा देता हूं कि इसकी जो क्रस्ट है उस क्रस्ट का कुछ भाग ही अभी समुद्र तल से ऊपर आया, बाकी सारा का सारा अभी समुद्र में समाहित है। लेकिन जितना भाग ऊपर आ चुका है उसकी साइंटिस्ट ने सही ढंग से मैपिंग कर ली है और बहुत जल्दी ही ये आपको वर्ल्ड मैप में एक आठवें महाद्वीप के रूप में दिखाई देगा। तो आठवें महाद्वीप के रूप में वर्ल्ड मैप में आपको बहुत जल्दी इसकी जानकारी मिलने वाली है। वर्ल्ड मैप में आपको दिखेगा आठवां कॉन्टिनेंट यानी कि आठवां महाद्वीप। बहुत जल्दी इसकी भी शुरुआत हो जाएगी। तो मुझे लगता है कि इतनी जानकारी अभी आपके लिए ठीक है। एक बार फिर से देख लीजिए सारी चीजों को, एल्टीट्यूड कितना है, एरिया कितना है, कब खोजा गया है और किसने खोजा है, नाम किसने रखा है, कहां पर है, ये आप देख रहे हैं सारी चीजें। ये न्यूजीलैंड को घेरे हुए है, ये जो पार्ट है आप देख पा रहे हो, ये वाला पार्ट है, ये न्यूजीलैंड के सराउंडिंग है और कुछ भाग इसने यहां पर आता है, एक शहर एक देश है न्यू कैलिडोनिया नाम से, न्यू कैलिडोनिया। तो इसने कुछ भाग न्यू कैलिडोनिया का भी लिया हुआ है और इसने न्यूजीलैंड को पूरी तरीके से क्या किया है, न्यूजीलैंड को पूरी तरीके से सराउंडेड किया है। ठीक है, न्यू कैलिडोनिया वाला हिस्सा भी इसने कुछ कवर अप किया है। क्लियर? तो मुझे लगता है कि ये चीजें आपको समझ आई होंगी, उम्मीद है कि आपको अच्छा भी लगा होगा। चलिए मिलते हैं इसी तरीके की रोचक खबरों के साथ जो कि करंट अफेयर का हिस्सा बनेंगी निश्चित तौर पर। उम्मीद है कि आपको ये चीजें समझ आई होंगी, देखने में अच्छा लगा होगा, सुनकर आप पढ़ेंगे, रिवीजन करेंगे। फिर मिलते हैं आपसे एक नई खबर, एक नई जानकारी के साथ। मैं अनुराग दीक्षित अब आप सभी से लेता हूं विदा। जय हिंद।